Hello students and welcome to English class. आज हम इस वीडियो में कुछ प्रोनाउंस के बारे में पढ़ेंगे, जैसे I, my, you and your. Pronouns वो वर्ड्स होते हैं जिनका यूज़ हम नाउन की जगह में करते हैं। तो इस लेसन में हम I, my, you and your इन चार प्रोनाउंस के यूज़ को पढ़ेंगे। ये चारों प्रोनाउंस हमें बोलने वाले के जेंडर के बारे में कोई जानकारी नहीं देते हैं, मतलब जो बोल रहा है वो स्त्री है या पुरुष है, इस बारे में हमें नहीं पता लगता। आई मतलब मैं और my मतलब मेरा। आई का यूज़ हम तब करते हैं जब हम अपनी क्रियाओं के बारे में, अपनी भावनाओं के बारे में, आदतों के बारे में, अपने प्लान्स के बारे में और अपने बारे में बात करते हैं। अब हम कुछ ऐसे सेंटेंसेस देखेंगे जहाँ पे आई का यूज़ हुआ है, जैसे I am playing, मैं खेल रहा हूँ। I love healthy food, मुझे स्वस्थ खाना पसंद है। I go to school daily, मैं रोज़ स्कूल जाता हूँ। I live in India, मैं भारत में रहती हूँ। ये कुछ सेंटेंसेस हमें आई का यूज़ बताते हैं। जब हमें ये बताना होता है कि कोई वस्तु, कोई जगह, कोई रिश्ता हमारा है, तो हम माई का यूज़ करते हैं, जैसे my village, my pencil, my father, my friend. My का यूज़ समझने के लिए यहाँ हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे my name is Radha, मेरा नाम राधा है। My father is a farmer, मेरे पिताजी किसान हैं। India is my country, Bharat मेरा देश है। प्लीज़ गिव my pencil, कृपया मेरी पेंसिल दे दें। यू का मतलब होता है तुम और आप, और your का मतलब होता है तुम्हारा या आपका। जब हम किसी दूसरे व्यक्ति से बात करते हैं तो उसको यू कह के संबोधित करते हैं। यू का यूज़ समझने के लिए हम कुछ उदाहरण देखेंगे, जैसे how are you, तुम कैसे हो। You can go, तुम जा सकते हो। Do you have a pencil, क्या तुम्हारे पास पेंसिल है। You should do exercise daily, तुम्हें रोज़ व्यायाम करना चाहिए।
जब हम किसी दूसरे व्यक्ति से बात करते हैं तो उसकी हर एक चीज़ों को बताने के लिए हम your word का यूज़ करते हैं। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे अपनी हर चीज़ को बताने के लिए हम my word का यूज़ करते हैं। अब हम your word के यूज़ वाले कुछ सेंटेंसेस देखेंगे, जैसे what is your name, तुम्हारा नाम क्या है। This is your box, ये तुम्हारा बॉक्स है। You should obey your parents, तुम्हें अपने पेरेंट्स की बात माननी चाहिए। कीप your class clean, अपनी क्लास को साफ रखो। I, my, you and your के यूज़ के बारे में बताने वाला ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। क्लास थ्री रेनबो के दूसरे वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स को टच करें। Thank you.